Hello everyone and welcome to the BankIQ. मेरा नाम है तरुण और अब हम करेंगे input output का सेट नंबर ट्वेल्व। तो देखते हैं इसमें क्वेश्चन क्या गिवन है। यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं हम इनपुट से स्टेप नंबर वन में उसने किस तरीके का अरेंजमेंट किया है। ठीक है, उसने यहाँ पर क्या करा है, जो भी आपके पास ये टेबल गिवन है ना, ठीक है, उसमें उसने वॉवल्स को क्या करा है, स्किप कर दिया है। ठीक है, और उसके बाद जो भी आपके पास लेटर्स हैं उनके नंबर को लिया है, ठीक है, और उनकी डिजिट्स को उसने ऐड कर दिया। जैसे कि ये आपके पास कितना है, ट्वेंटी है, ये आपके पास कितना है, सिक्सटीन है, ठीक है, ये आपके पास कितना हो जाएगा, टू, ये दोनों मिलकर कितना हो जाएगा, सेवन, दोनों को उसने ऐड कर दिया, क्या बन गया आपके पास, नाइन। जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, जब आपके पास जो एरोज होते हैं वो आपको काफ़ी काम करते हैं यहाँ पर। ठीक, अगर मैं बात करूँ जी की, तो जी आपके पास कितना है, सेवन, टी आपके पास कितना है, ट्वेंटी, दोनों को ऐड करा टू, दोनों ऐड करा कितना, नाइन, नाइन आ गया आपके पास यहाँ पर। सिमिलरली यहाँ पर भी वो ये कर रहा है क्या, ये आपके पास कितना हो गया, फोर, ये आपके पास कितना हो गया, ट्वेंटी, इन दोनों को ऐड करा टू, दोनों को ऐड करा सिक्स, उसके बाद एच को ऐड करा हमारे पास, एच क्या है एट, टी को ऐड करा ट्वेंटी, दोनों को ऐड करा कितना है, टेन आया ना, मतलब इसको ऐड करा टू आया, इन दोनों को ऐड करा टेन आया, टेन को भी अगर हम ऐड करेंगे तो वन आएगा, वन हमने यहाँ पर लिख दिया। सिमिलरली ये फोर और ये आपके पास फोर्टीन, फोर्टीन मतलब फाइव, फाइव और फोर नाइन, ये आपके पास फोर्टीन, फोर्टीन मतलब फाइव, फाइव और ट्वेंटी, ट्वेंटी मतलब टू, दोनों ऐड कर कितने, सेवन। तो फर्स्ट स्टेप में समझ में आया उसने क्या करा, जो भी आपके पास वॉवल्स दिए हुए हैं उसने उसको क्या कर दिया, स्किप कर दिया। फिर अगर हम इसको इस तरीके से समझना चाहें, उसने बीच वाले जो आपके पास कॉलम है उसको स्किप कर दिया, ठीक है, और एंड के जो भी आपके पास कॉलम्स है उनकी उसने वैल्यूज़ को लिया है, यूज़ करा यहाँ पर। ठीक है, अब स्टेप नंबर वन से उसने स्टेप नंबर टू में क्या किया है उसको और समझ लीजिए। उसने यहाँ पर क्या करा, जो भी आपके पास फर्स्ट टेबल है उसका फर्स्ट एलिमेंट, सेकंड टेबल है उसका फर्स्ट एलिमेंट, दोनों को उसने सब्सट्रैक्ट करा। ठीक है, अगर मैं दोनों को सब्सट्रैक्ट करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा यहाँ पर, थ्री मिलेगा, और थ्री को अगर मैं लेटर्स में कन्वर्ट करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, सी मिलेगा। ठीक, सिमिलरली अगर मैं नाइन और वन को सब्सट्रैक्ट करता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, एट, एट मतलब एच, है ना। यहाँ पर भी उसने उसी तरीके से अरेंजमेंट करी है क्या कि सिक्स और नाइन में डिफरेंस लिया, थ्री, थ्री मतलब सी, वन और सेवन में डिफरेंस लिया मतलब कितना, सिक्स, सिक्स मतलब एफ आ गया यहाँ पर। ठीक है, ये वो किस में कर रहा है, स्टेप नंबर टू में कर रहा है। स्टेप नंबर टू, टू से स्टेप नंबर थ्री में उसने क्या, किस तरीके के चेंज करा है। अब देखिए एरो यहाँ से यहाँ पर सब नज़र आ रहा है और यहाँ से एरो यहाँ पर नज़र आ रहा है, तो इसी में हमें क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा माइंड चलाना पड़ेगा। तो यहाँ से अगर मैं देखूँ उसने ये ट्वेंटी फाइव किस तरीके से लिखा हुआ है, देखिए सी और एच के बीच में अगर मैं डिफरेंस की बात करूँ, ये आपके पास कितना नंबर थ्री, ये आपके पास नंबर कितना एट, दोनों में डिफरेंस कितना फाइव, फाइव का स्क्वायर उसने क्या लिख दिया, ट्वेंटी फाइव लिख दिया। अगर मैं यहाँ पर देखूँ थ्री, ये आपके पास सिक्स, दोनों का डिफरेंस कितना थ्री हो गया, थ्री का स्क्वायर ज़ीरो नाइन उसने यहाँ पर लिख दिया। ठीक है? उसके बाद नंबर थ्री से अगर वो नंबर फोर पर आता है इन that case उसने क्या करा यहाँ पर? यहाँ पर उसने सिंपली ये दोनों मिलकर क्या बना? आई बना। आई को उसने यहाँ पर लिख दिया। ट्वेंटी फाइव मतलब क्या? आपके पास अल्फ़ाबेट कौन सा होता है? वाई होता है वाई को उसने यहाँ पर लिख दिया। ठीक है? सो इस तरीके से इसने ये स्टेप्स यूज़ करे यहाँ पर क्या? अरेंजमेंट करने के लिए। अब यही सिमिलर स्टेप्स हमारे पास एक इनपुट दिया हुआ है, हम उसमें यूज़ करेंगे। तो देखिए ओके ये आपके पास क्या है? इनपुट दिया हुआ है। अब इसको हम किस तरीके से करते हैं? ये क्या होगा आपके पास? टू ये हो गया आपके पास ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब टू दोनों ऐड होकर कितना बनेगा? फोर ये आपके पास कितना? एट ये आपके पास कितना? नाइनटीन ये दोनों ऐड होकर कितना बनेगा? टेन टेन मतलब वन वन और एट नाइन ये आपके पास कितना? आर हो गया आपके पास एटीन एटीन मतलब नाइन ठीक है, ये हो गया आपके पास ट्वेंटी ये दोनों ऐड होकर हुआ टू दोनों को ऐड होकर कितना बना? इलेवन इलेवन को ऐड करा हमने टू उसके बाद ये आपके पास थ्री एन आपके पास फोर्टीन इनको ऐड करा फाइव दोनों को ऐड करा एट एम आपके पास थर्टीन दोनों को ऐड करा फोर इसको ऐड करा फोर दोनों को ऐड करा एट एच आपके पास एट ये आपके पास ट्वेंटी दोनों को ऐड करा टू दोनों को ऐड करा टेन टेन को ऐड करा वन ठीक है? ये आपके पास क्या? इनपुट से स्टेप नंबर वन हुआ। अब स्टेप नंबर वन से उसने स्टेप नंबर टू में क्या किया है? उसने इसको लिया है और इसको लिया, दोनों के बीच का डिफरेंस लिया, कितना आया? टू आया। टू को हम अगर अल्फ़ाबेट में कन्वर्ट करेंगे तो बी आएगा यहाँ पर। ठीक है? नाइन और एट दोनों को हमने क्या लिया? डिफरेंस लिया। कितना मिला हमारे पास? वन मिला। वन हमारे पास अल्फ़ाबेट क्या होता है? ए ए हमने यहाँ पर लिख दिया। अब यहाँ पर देखिए टू और एट दोनों में डिफरेंस कितना? सिक्स सिक्स मतलब एफ़ एफ़ आएगा यहाँ पर। एट और वन इन दोनों में डिफरेंस कितना आपके पास? सेवन सेवन मतलब जी जी आएगा यहाँ पर। ठीक है? उसके बाद अगर मैं यहाँ पर स्टेप नंबर टू से स्टेप नंबर थ्री में कन्वर्ट करना चाहूँ तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना? वन ठीक है, वन का स्क्वायर ज़ीरो वन इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना? ये आपके पास है सिक्स और सेवन ना, दोनों के बीच का डिफरेंस वन वन का स्क्वायर ज़ीरो वन ठीक है, ये आपके पास कितना है? ए आया ए को हमने यहाँ पर पुट कर दिया। ये आपके पास कितना है? ए आया ए को हमने यहाँ पर पुट कर दिया। ठीक है सो ये क्या होगी? ये आपकी फाइनल अरेंजमेंट होगी। अब इस पर बेस हमारे पास दो क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चंस को कर लेते हैं, देखिए। सो क्वेश्चन क्या मैंने उसने हमसे बोला है कि sum of the digits in table one in step number one and table two in step number three okay उसने बोला कि हमें सम बताने किसका डिजिट्स का। Table one in step number one मतलब इसका फोर प्लस नाइन आपके पास कितना हो गया? वो हो गया आपके पास थर्टीन। और जो टेबल टू है स्टेप नंबर थ्री में, table two step number three में इन दोनों को ऐड करा कितना वन, इन दोनों को अगर हम ऐड करेंगे हमारे पास कितना मिलेगा? फोर्टीन मिलेगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? C one is the right answer. ठीक है, उसके बाद उसने बोला कि if letters in step two are arranged in increasing order, ठीक है, then which of the following will be will change its place. Okay, तो इसमें से कौन सा है जो कि अपनी पोजीशन को चेंज कर लेगा? स्टेप नंबर टू में, मतलब इसमें अगर मैं अरेंज करूं इंक्रीजिंग ऑर्डर में लेटर्स को, मतलब कि आपके पास ए बी और उसके बाद यहाँ पर क्या आ जाएगा एफ जी, तो इसमें से किस किस ने अपनी पोजीशन को चेंज करा? ए और बी ने चेंज करा ना, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Both options A and C. ठीक है, I hope आपको समझ में आएगा ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए। ओके, नेक्स्ट आपके पास यहाँ पर एक input output और गिवन है। उसने हमें क्या बताया, अगर हम लास्ट स्टेप में देखते हैं तो देखिए आपके पास यहाँ पर किस तरीके से अरेंजमेंट हो रही है, थोड़ा अगर हम जानने की कोशिश करें सो ये नंबर ऑफ लेटर्स पर तो डिपेंड नहीं कर रहा है, ये हमें कंफर्म हो गया। ठीक है, उसके बाद आपका स्टार्टिंग लेटर पर C then J then L then N then फिर से ए, नहीं ये उस पर भी डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, और लास्ट लेटर पर अगर हम बात करें तो ई जी जी टी ई, नहीं ये लास्ट लेटर पर भी डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, सो हमें ज़्यादा कुछ तो यहाँ पर पता नहीं चल रहा है, लेकिन अगर हम नंबर्स की बात करें तो नंबर्स यहाँ पर हाँ इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। ठीक है, तो एक काम करते हैं हम क्या कि इनपुट से स्टेप नंबर वन में देखते हैं कि किस तरीके का यहाँ पर पैटर्न चल रहा है। ठीक है, जानने की कोशिश तो कर सकते हैं एटलीस्ट। अगर मैं यहाँ पर देखूँ उसने चेंजेस क्या करे हैं, सबसे पहले उसने केयर को यहाँ पर पुट करा है। ठीक है, बाकी सब कुछ आपके पास सेम है, और उसने ऑल्टरनेटिव और ट्वेंटी को यहाँ पर पुट करा है। ठीक है, उसने हमसे ये चीज़ करी, मतलब क्या उसने केयर को यहाँ पर पुट करा, ऑल्टरनेटिव ट्वेंटी को यहाँ पर पुट करा। ओके, यहाँ से हमें ज़्यादा कुछ समझ में तो नहीं आ रहा है अभी। ओके, स्टेप नंबर टू में देखते हैं उसने क्या करा, देखिए केयर को उसने यहीं पर रहने दिया, फाइन। अब उसने यहाँ पर किसको प्लेस कराया, जग को प्लेस कराया ऊपर से, मतलब यहाँ से उसने जग को प्लेस कराया। और अगर नीचे बात करूँ तो देखिए आपके पास ऑल्टरनेटिव ट्वेंटी को उसने यहाँ पर शिफ्ट कर दिया, और यहाँ पर उसने आप किसको प्लेस कराया, इंग्लिश और थर्टी फाइव को। अभी भी हमें ज़्यादा पता नहीं चल रहा है, बट स्टिल हमें एक हिंट यहाँ पर मिल रही है। वो क्या हिंट है, अगर मैं यहाँ पर इस लेटर को देखूँ, ये दोनों लेटर्स है ना, इसके इनिशियल लेटर्स को देखूँ तो देखिए आपके पास क्या है, वॉवल से स्टार्ट है, और ये दोनों आपके पास क्या है, देखिए ये कॉन्सोनेंट से स्टार्ट है। फाइन, सो हो सकता है इससे रिलेटेड कुछ हो। एक काम करते हैं, स्टेप नंबर टू से स्टेप नंबर थ्री में देखते हैं। केयर को उसने यहीं पर रहने दिया, जग को उसने यहीं पर रहने दिया, ठीक है। उसके बाद उसने अब क्या करा है, यहाँ पर प्लेस करा है लॉन्ग को। ओके, फिर से ही कॉन्सोनेंट, बाकी सब कुछ आपके पास सेम है, उसने ये सब यहाँ पर शिफ्ट कर दिया।
ठीक है, और अब उसने किसको प्लेस करा है? सॉरी इस, इन दोनों को उसने प्लेस करा है ना, ये इन दोनों को उसने शिफ्ट करा है और अब प्लेस किसको करा है? ओवर और फोर्टी टू को। ठीक है, उसके बाद स्टेप नंबर थ्री से स्टेप नंबर फोर में उसने देखिए आप किसको प्लेस कराया नेक्स्ट को नेक्स्ट ऑलरेडी था यहाँ पर, उसने बस यहाँ पर इन दोनों को उठाकर यहाँ पुट कर दिया। ठीक है, सो अब अगर हम इसको देखेंगे ना, आपको एक चीज़ समझ में आएगी, उसने यहाँ से यहाँ किसको अरेंज करा है? उन वर्ड्स को अरेंज करा है जो कि स्टार्ट किससे होते हैं? कॉन्सोनेंट से। ठीक है, और यहाँ से यहाँ उसने अरेंज करा है उन वर्ड्स को जो जो कि आपके स्टार्ट होता है किससे? वॉवल से। ठीक है, और जो भी आपके पास वॉवल वाले लेटर्स थे, आई मीन वर्ड्स थे, उनके साथ जो भी नंबर एसोसिएटेड था उनने उसके पेयर को लिया है, मतलब नंबर को अलग से उसने नहीं लिया यहाँ पर, बस उसके पेयर को साथ में लिया। ठीक है, समझ में आ रहा है यहाँ से क्लियर हुआ थोड़ा बहुत आपको अंदाज़ा लगा, फाइन। अब इसी पर बेस्ड हमारे पास एक इनपुट दिया हुआ है, तो हम उसमें चेंजेस करके देखते हैं। देखिए, ओके, सो एक काम करते हैं, आपके पास इनपुट गिवन है ना, इसको लिख लेते हैं पहले पी टी, क्योंकि हम जानते हैं डिपेंड किस पर कर रहा है, इनिशियल लेटर पर डिपेंड कर रहा है ना, C E twenty O thirty two thirty four sorry F K I twenty nine A forty one and then H. हम जानते हैं ये अरेंजमेंट किस तरीके से हो रहा है। लेफ्ट हैंड पर वो किसको प्लेस करा रहा है, वो प्लेस करा रहा है आ, वो वर्ड जो कि आपका कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होता है, और वो भी कॉन्सोनेंट जो कि स्टार्टिंग में आपके पास आता है। ठीक, और राइट हैंड पर वो किसको प्लेस करा रहा है, वो प्लेस करा रहा है अ वॉवल्स, जो वर्ड वॉवल से स्टार्ट होता है और वो वॉवल जो कि सबसे पहले स्टार्ट होता है। ठीक है, अच्छा तो एक काम करते हैं, हम इसमें अरेंजमेंट करते हैं। देखिए, ओके, सो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कॉन्सोनेंट की, आप किस कॉन्सोनेंट को रख सकते हैं लेफ्ट हैंड पर, तो देखिए यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके पास, देखिए ए तो हो गया आपके पास वॉवल, उसके बाद आपके पास क्या आ रहा है, सी आ रहा है ना, ये आपके पास क्या हो जाएगा स्टेप नंबर वन में लेफ्ट हैंड पर। ठीक, फिर अगर मैं इसी के साथ अगर देखना चाहूँ किसको, आपके पास वॉवल को, तो वॉवल आपके पास ये हो जाएगा, और इसके साथ नंबर कौन सा एसोसिएट है, फोर्टी वन, तो ये दोनों का पेयर आपके पास कहाँ पर आएगा, स्टेप नंबर वन में राइट साइड में आएगा। ठीक है, उसके बाद आप किसको प्लेस कराएंगे, उसके बाद आप प्लेस कराएंगे, अच्छा एक चीज़ का और ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर लेफ्ट हैंड पर जो हो रहा था ना उसका वो नॉर्मल अरेंजमेंट हो रहा था, लेकिन राइट साइड पर वो शिफ्टिंग कर रहा था। ठीक है, इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, यहाँ पर भी हर एक स्टेप आपका न्यू बनेगा, क्योंकि एक तरफ तो उसकी शिफ्टिंग हो ही रही है ना बस, लेकिन इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। ठीक है, ये चीज़ होगी। अच्छा, और सी के बाद अब हम किसको प्लेस कराएंगे, अगर मैं कॉन्सोनेंट्स में बात करूँ तो आपके पास क्या रहेगा, देखिए मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर डिफ्रेंशिएट कर लेता हूँ, जैसे कि ये आपके पास पेयर है किसका, वॉवल और नंबर का, ये भी वॉवल और नंबर का पेयर है, ये भी वॉवल और नंबर का पेयर है।
ठीक है, बाकियों में अगर मैं देखूँ तो सबसे पहले आपके पास क्या आएगा? एफ़ आएगा। ये क्या हो जाएगा आपके पास? स्टेप नंबर टू में लेफ़्ट साइड में। ठीक है, अगर मैं वॉवल्स की बात करता हूँ तो वॉवल्स में आपके पास क्या आएगा? ए ई मतलब ये आएगा आपके पास स्टेप नंबर टू में राइट साइड में। ठीक है, फिर अगर मैं प्लेस करना चाहूँ एफ़ के बाद आपके पास कौन सा कॉन्सोनेंट आएगा? एफ़ के बाद आपके पास एच आएगा। ठीक है, ये क्या हो गया आपके पास? स्टेप नंबर थ्री में लेफ़्ट साइड। इसके बाद अगर मैं वॉवल की बात करता हूँ तो ए ई आई मतलब क्या ये आपके पास आएगा स्टेप नंबर फोर में, सॉरी थ्री में राइट साइड में। ठीक है, उसके बाद अगर मैं देखूँ एच के बाद अब आप किसको प्लेस कराएँगे? आप एच के बाद प्लेस कराएँगे के को। ये आपके पास क्या हो जाएगा? स्टेप नंबर फोर में लेफ़्ट साइड। उसके बाद हम किसको प्लेस कराएँगे? यहाँ पर इसको प्लेस कराएँगे। ये आपके पास क्या हो जाएगा? आ, हमने यहाँ पर प्लेस करा था स्टेप नंबर थ्री आर, तो स्टेप नंबर फोर आर हो जाएगा। ठीक है, आपके पास वॉवल्स वाले तो सारे अरेंज हो गए ना। और अगर हम बात करें किसकी? कॉन्सोनेंट की, तो कॉन्सोनेंट में देखिए के के बाद किसकी बारी आएगी? के के बाद बारी आएगी पी की। पी को हम अरेंज करेंगे। ठीक है, अब देखिए पी को जहाँ से मैं उठा रहा हूँ और जहाँ पर प्लेस कर रहा हूँ, फाइन, आपके पास वॉवल सारे अरेंज हो गए ना। अब इसको मैं जहाँ से उठाऊंगा, जहाँ पर मैं प्लेस कर रहा हूँ, उसके बीच में कोई भी अनअरेंज्ड एलिमेंट नहीं है, इजंट it. इसका मतलब क्या हो जाएगा? ये आपके पास पुराने वाले स्टेप में ही काउंट होगा, मतलब क्या ये आपके पास फोर्थ स्टेप में ही काउंट होगा। मतलब क्या इसको मैं क्या बोल सकता हूँ? Step number four L A. उसके बाद अगर मैं टी की बात करता हूँ तो step number four L B, ये आपके पास आएगा। ठीक, ये आपके पास अरेंजमेंट हो गया। अब अगर मैं बात करता हूँ, उसने हमसे क्या बोला है कि what is the position of order in step number two. Okay, order की पोजीशन क्या होगी स्टेप नंबर टू में? सो देखिए अगर मैं स्टेप नंबर टू लिखता हूँ, हम जानते हैं क्या कि आपके पास राइट जो लेफ्ट हैंड है उसमें क्या हो रहा है, नॉर्मल अरेंजमेंट हो रही है। मतलब मैं यहाँ पर किसको प्लेस करूँगा? वन एल को, वन एल मतलब सी, ठीक है, फिर उसके बाद टू एल को, टू एल मतलब एफ, फाइन। अगर मैं राइट साइड की बात करता हूँ तो यहाँ पर क्या हो रही है आपकी शिफ्टिंग हो रही है। तो मैं पहले किसको प्लेस करूँगा, यहाँ पर मैं प्लेस करूँगा टू are को, मतलब क्या ई ट्वेंटी। उसके बाद मैं प्लेस करूँगा वन आर को, मतलब क्या ए फोर्टी वन। बाकी सब कुछ आपके सेम रहेगा, पी टी, ये प्लेस हो चुका है ओ थर्टी फोर, ठीक है, K I twenty nine and then H. उसने हमसे क्या पूछा कि ओ की पोजीशन क्या है, ठीक है, ऑर्डर की पोजीशन क्या है। तो ये लेफ्ट हैंड से क्या है, देखिए one two three four five है, लेफ्ट हैंड से फिफ्थ है, तो मतलब क्या fifth from the left hand, इसका ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, उसने हमसे बोला है कि which step would be the following output. Okay, आपके पास ये जो दिया हुआ है स्टेप, ये कौन सा आउटपुट होगा? अगर हम इसको देखना चाहते हैं, देखिए आपके पास ये क्या है, अगर मैं सी की बात करूँ, ये आपके पास है वन एल, ओके, Then F की बात करूँ, ये आपके पास क्या है? टू एल है, ठीक है। उसके बाद एच की बात करूँ, एच आपके पास क्या है? थ्री एल है, ओके। पी आपके पास क्या है? फोर एल ए, लेकिन हम जानते हैं क्या आपके पास क्या आना चाहिए था, फोर एल पहले आना चाहिए था ये वाला, ठीक है। उसके बाद ये अरेंज हुआ था ना, फिर उसके बाद ये अरेंज हुआ था, तो ये यहाँ तक थर्ड स्टेप तक तो क्या हो रहा है, फॉलो हो रहा है, ठीक है। एक बार राइट साइड को भी देख लेते हैं, आपके पास ये क्या आ रहा है, I twenty nine, I twenty nine आपके पास three R, okay. E twenty, E twenty आपके पास क्या है, two R, okay. And then आपके पास A forty one, A forty one क्या है, वन आर. हाँ, ये आपके पास क्या अरेंजमेंट हो रहा है, मतलब थर्ड स्टेप तक ये फॉलो कर रहा है ना। उसके बाद हम एक बार इसको भी चेक कर लेते हैं। आ, हम पहले किसको प्लेस कराएंगे, आई मीन ये तो अरेंज हो जाएगा, उसके बाद हमारे पास पी आना चाहिए था, फिर टी आना चाहिए था, मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, ठीक है। ये अरेंज हो चुका है, ये अरेंज हो चुका है थर्ड स्टेप तक, है ना। फिर ये आना चाहिए था, सही है, ये गिवन है। उसके बाद आपके पास के आना चाहिए था, ठीक है, ये गिवन है। हाँ, तो इसका मतलब क्या है, ये कौन सा हो जाएगा आपके पास, स्टेप नंबर थ्री हो जाएगा, ठीक है। I hope आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, देखिए नेक्स्ट क्या उसने है कि how many elements are there between thirty four and enter in step number three. Step number three में उसने हमसे बात करी है, तो अगर मैं लेफ्ट साइड में नॉर्मल अरेंजमेंट करता हूँ, सी, ठीक है, एफ, एच, बाकी सब कुछ आपके पास नॉर्मल रहेगा। अगर मैं राइट साइड की बात करता हूँ तो आई ट्वेंटी नाइन आएगा, ठीक है, उसके बाद ई ट्वेंटी आएगा, फिर ए फोर्टी वन आएगा, बाकी सब कुछ नॉर्मल, मतलब क्या P, T and then O thirty four, K, बस ये आपके पास रहेगा। सो अगर मैं थर्टी फोर और आई की बात करता हूँ तो कितने एलिमेंट्स है, one two three four five, मतलब C one is the right answer, ठीक है। सो I hope जितने भी आज हमने क्वेश्चंस किए वो आपको समझ में आया होगा, अप्रोच आपको क्लियर हुई होगी। Thank you so much.